हरहर महादेव जैवलेनात दोस्तों आज हम आपको दिखाते हैं एपल का पेड़ एपल एफ और एपल कैसे होते हैं ऐसे होते हैं दोस्तों यह पेड़ में हैं आज मैं मनाली की नस्दीक में हूँ और आप लोगों को मैं दिखाने जा रहा हूँ एपल एपल का बईच्चा ए पर एपल का बईच्चा देखिए आप इस तरह से एपल पेड़ों में हैं देखिए दोस्तों यह इस एपल का नाम है गोल्डेन और एपल जो है इतना है कि इतना है कि मार्केट में डिमांड बहुत ज्यादा है पेड़ों में कम है यह एपल आप देख रहे हो उपर आप अपर देख रहे हो दोस्तों यह एपल का बगीचा है यह बहुत बड़ा बगीचा है यह बगीचा जो है 98 लाग के बीग चुके हैं यह बहुत बड़ा बगीचा है 98 लाग का ठेका हुए है और मैं आज वहां का वीडियो बनाने आया हुँ जहां का एपल के बगीचा 98 लाग का बिगचा यह गौर्मेंट का ठेका है 98 लाग और देखें आप पूरा पेड़ो में एकदम खचा खच बरा हुए यह एपल एपल का बिगचा है मैं तो सिर्फ एक साइट मेंट के बना रहा हुँ अंदर बहुत बड़ा बिगचा यह बहुत ही बड़ा बिगचा है और एपल इस साल बहुत कम है जहां पे यह ठेका एक करोड़ पंदर लग के ज़्यादा था इस साल यह ठेका 98 लग का गय है यूनिकी एपल कम है मार्केट में और डिमांड बहुत ज़्यादा है दोस्तों इस साल एपल जो हमचल से बाहर करते हैं वहां पे बहुत महंगा मिलने ओलें क्योंकि जो एपल जो है यहां पर 30 से 40 रुप किलो मिलता था वह एपल अगर यहीं पर 100 रुप किलो जाएगा तो बहार हमचल से बहार दिल्ली मंबाई मदरास में तो यह मिलेगा 2-500 रुप किलो जो जूस बनता है वही एक अपल जूस बहुत महंगा बित हैं आप सब जानते हैं ,पी पीती हो देखे अंदर कितनी बड़ा बगिचिया में इस में 2-30 मेंगा लगता और कितना लोग तोड़ते हैं 50 से 60 लोग 50-60 लेवर होता है तब इस एपल को तोड़ने में दो डहे मेने लगता है यहां पर गोल्डेन भी है रॉयल भी है और बिन-बिन तरीका का एपल है एप और एपल क्योंकि यूटुब के हमारे दोस्तो काफी लोग ने तो आप लोगों ने एपल देखानी होगा आपल तो देखाओ ना, स्वारी में गलत बोल रहाँ, आपल का पेड, नहीं देखाओ ना, देखे, ये आपल का पेड है, ये कम से कम आठ, आठ साल पुराना पेड है, और जो पढ़े हो ता है, विस अगर इसमें पेड में, अगर आपल सही होता है, तो 20 पेड़ से जो है एक पूरा जो ट्रक होता है एलपी वो फुल होता है बहुत अच्छी बगीचा